नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम श्रीकांत कुमार, आप देख रहे A2Z process। आज हम बात करने वाले इस वीडियो में दोस्तों, अगर आप Aadhar card में किसी भी प्रकार का अपडेट करते हैं या फिर कराते हैं तो आपके मन में एक प्रश्न उठता है कि Aadhar card में कितना दिन में अपडेट हो जाता है। तो दोस्तों, अपडेट होने का कुछ नया बदलाव किया गया है, कुछ अपडेट किया गया है। अब दोस्तों Aadhar card में बहुत कम समय में अपडेट हो जाएगा। तो कितना दिन में अपडेट हो जाएगा, तो अगर उसको जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को कंप्लीट देखना होगा। और दोस्तों Aadhar card में अपडेट करते समय आपको कौन-कौन Si Galti नहीं करना है, ये सारा कुछ दोस्तों इस वीडियो में कंप्लीट बतलाने वाला हूं, इसलिए इस वीडियो को कंप्लीट देखना होगा। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करने से पहले मेरे चैनल पर नए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन घंटी को प्रेस कर लीजिए ताकि मेरा वीडियो को नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंच पाए। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों Aadhar card में किसी भी प्रकार का अपडेट करते हैं तो कितना दिन में अपडेट हो जाता है और अपडेट करते समय कौन-कौन Si Galti नहीं करना है, तो दोस्तों उसके लिए सबसे पहले अपना मोबाइल या लैपटॉप का किसी एक ब्राउज़र को ओपन कर लेना है और ब्राउज़र में टाइप करना है UIDAI। उसके बाद सर्च के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों सबसे ऊपर में जो लिंक दिख रहा है UIDAI, इस लिंक पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों Aadhar card का ऑफिशियल वेबसाइट इस प्रकार से यहाँ पे ओपन हो जाता है। और दोस्तों एक ऑप्शन यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है update demography data and check status, इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों Aadhar card का न्यू ऑफिशियल वेबसाइट इस प्रकार से यहाँ पे ओपन हो जाता है। और दोस्तों एक ऑप्शन यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है लॉगिन, लॉगिन के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों इस बॉक्स में अपना आधार नंबर को फिलअप कर देना है, इस कैप्चा कोड को इस बॉक्स में फिलअप कर देना है, सेंड ओटीपी के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों Aadhar card के साथ जो मोबाइल नंबर लिंक है उस नंबर पर एक ओटीपी को सेंड कर दिया गया है और उस ओटीपी को इस बॉक्स में फिलअप कर देना है। उसके बाद लॉगिन के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। लॉगिन होने के बाद दोस्तों इस प्रकार का इंटरफेस यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है। और दोस्तों यहाँ पे देखिए Aadhar card का जितना भी सर्विस है इस प्रकार से यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है। तो दोस्तों Aadhar card में किसी भी प्रकार का अपडेट करने के लिए और कौन-कौन Si Galti नहीं करना है और कितना दिन में अपडेट हो जाता है, तो दोस्तों उसके लिए यहाँ पे एक ऑप्शन दिया गया अपडेट आधार ऑनलाइन, इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे देखिए इस प्रकार का एक पेज ओपन हो जाता है और इस पेज में पूरी डिटेल्स में बताया गया है कि Aadhar card में किस प्रकार से अपडेट किया जाता है, अपडेट करने का चार्ज क्या यहाँ पे आपको देना होता है, सब कुछ दोस्तों इस पेज में बता दिया गया है।
दोस्तों यहाँ पे देखिए बताया गया कि अपना नाम, जन्मतिथि, लिंग, भाषा, पता अपडेट कर सकते हैं। मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी और बायोमेट्रिक्स डेटा के लिए कृपया निकटतम आधार सेवा केंद्र पर जाना होगा। और दोस्तों यहाँ पे देखिए बताया गया है कि आधार अपडेट करते समय, डॉक्यूमेंट अपलोड करते समय आपको कौन-कौन Si Galti नहीं करना है। तो दोस्तों यहाँ पे देखिए बताया गया है, दोस्तों यहाँ पे देखिए बताया गया है कि नाम, पता, जन्मतिथि सुधार के लिए मूल सहायक दस्तावेज की स्कैन कॉपी की आवश्यकता है। कृपया सुनिश्चित करें कि सहायक दस्तावेज आपके नाम पर है। दोस्तों यहाँ पे बहुत लोग ये भी करते हैं कि अपना आधार कार्ड में अपडेट करते समय अपना पिता या यहाँ पे पति का नाम का डॉक्यूमेंट को यहाँ पे अपलोड कर देते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे आपको ये गलती नहीं करना है। अपना अगर आप आधार कार्ड में अपडेट कर रहे हैं तो आपके नाम से डॉक्यूमेंट होना चाहिए, तभी आप अपलोड कर सकते हैं। अगर आप ऐसे अपलोड कर देते हैं दूसरा का, तो दोस्तों यहाँ पे साफ-साफ बता दिया गया है कि ऐसे अगर आप अपलोड करते हैं तो सीधे रिजेक्ट कर दिया जाएगा। और दोस्तों यहाँ पे ये भी बताया गया है कि देखिए कि जारी करने की तारीख, क्रॉस साइन, फोटो पर स्टाम्प और नो ओवरराइटिंग की जांच कर लें। डॉक्यूमेंट में ये सब चीज़ नहीं होना चाहिए। और दोस्तों यहाँ पे देखिए एक चीज़ बताया गया है कि आपको ऑनलाइन अपडेट शुल्क के लिए पचास रुपये आपको यहाँ पे पे करना होगा। पे करने के लिए यहाँ पे देखिए credit card, debit card, net banking के जरिए आप भुगतान कर सकते हैं। और दोस्तों यहाँ पे देखिए बताया गया है कि यह राशि नॉन रिफंडेबल है, यानी कहने का मतलब है कि अगर आप एक बार अपडेट करते समय पैसा पे कर देते हैं और किसी भी प्रॉब्लम के वजह से अगर रिजेक्ट कर देता है, Aadhar update रिजेक्ट हो जाता है, तो फिर आपका पैसा जो है कि रिफंड नहीं होगा। यहाँ पे देखिए साफ-साफ बता दिया गया है। अब दोस्तों यहाँ पे देखिए एक बहुत बड़ी अपडेट किया गया है। दोस्तों यहाँ पे देखिए कुछ बदलाव किया गया है। यहाँ पे देखिए दोस्तों बताया गया कि आमतौर पर अद्यतन अनुरोध 30 दिनों के भीतर 90% सेवा मानकों के साथ पूरा हो जाता है। यानी कहने का मतलब है कि 90% ऐसे लोग हैं जिनका 30 दिन के अंदर आधार कार्ड में अपडेट हो जाता है। और दोस्तों यहाँ पे देखिए बताया गया कि हालांकि हम अपने सिस्टम में सुधार कर रहे हैं और सबसे अधिक संभावना है कि आपके अनुरोध को पहले बताए गए समय में अपडेट कर दिया जाएगा। कहने का मतलब है दोस्तों यहाँ पे कि 30 दिन का जो यहाँ पे वर्किंग डे बताया गया है, इससे भी और कम समय में जो है कि यहाँ पे देखिए बताया गया कि इससे भी कम समय में आधार कार्ड में अपडेट किया जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पे देखिए एक आप एक चीज़ यहाँ पे अपडेट किया गया है कि दोस्तों यहाँ पे 30 डे अब यहाँ पे रखा गया है। दोस्तों पहले जो है कि यहाँ पे 30 से 90 डे यहाँ पे दिख, यहाँ पे शो कर रहा था कि यानी वर्किंग डो, वर्किंग डे जो है इसका 90 दिन का यहाँ पे किया गया था। पर दोस्तों यहाँ पे देखिए अब 90 से घटाकर यहाँ पे 30 दिन कर दिया गया। अब 30 दिन तक जो है कि वो आपका वर्किंग डे रहेगा। अगर 30 दिन से ज़्यादा हो जाता है और अगर मानते हैं कि अगर आपके Aadhar card में अपडेट नहीं हो रहा है और 30 दिन से ज़्यादा हो जाता है तो दोस्तों ऑटोमेटिक कैंसिल हो जाएगा। उसके बाद फिर आप जो Aadhar card में अपडेट करा सकते हैं। और दोस्तों ऐसे यहाँ पे जो 90 दिन का जो वर्किंग डे था तो दोस्तों यहाँ पे जो है कि आपको 90 दिन तक आपको वेट करने पड़ता था। अब आपको 90 दिन वेट करने की कोई ज़रूरत नहीं है। अब आपको यहाँ पे 30 दिन तक वेट करना होगा। 30 दिन अगर आपके Aadhar card में अपडेट नहीं होता तब आपको 30 दिन तक वेट करना है। ऐसे में जो है कि 5 से 7 दिन में Aadhar card में अपडेट हो जाता है। तो दोस्तों यहाँ पे आप समझ गए होंगे। तो चलिए वीडियो अगर पसंद आए तो वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा और मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन घंटी को भी प्रेस कर लीजिएगा।